नमस्कार, स्वागत है आपका स्वदेश खबर में। मैं हूं विश्व मोहन। शुरुआत करते हैं इस वक्त के आम आदमी के लिए एक अच्छी खबर यह है कि मार्च में रिटेल यानी खुदरा महंगाई दर जो है वो घटकर 4.8 परसेंट पर आ गई है। फरवरी में ये रिटेल महंगाई 5.09 परसेंट थी, यानी एक महीने में ही महंगाई में इस तरह की कमी आई है। अच्छी बात है कि महंगाई आरबीआई का जो कंफर्ट जोन है चार परसेंट का, उसके अब बेहद करीब आ चुका है। वहीं मार्च में खाने पीने की महंगाई फरवरी के 8.66 परसेंट से घटकर 8.52 परसेंट हो चुकी है। शहरी रिटेल महंगाई मार्च में 4.14 परसेंट और ग्रामीण रिटेल महंगाई 5.45 परसेंट है। वहीं फरवरी महीने में Industrial production में 5.7 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है। वहीं जनवरी की IIP ग्रोथ को 3.8 परसेंट से रिवाइज करके 4.1 परसेंट कर दिया गया है। 2023 की फरवरी में 6 परसेंट की IIP ग्रोथ थी। पिछले साल के मुकाबले इस साल फरवरी में मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ 5 परसेंट तो माइनिंग प्रोडक्शन में 8 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है। बिजली उत्पादन 7.5 परसेंट बढ़ा है। वहीं अप्रैल 2023 से फरवरी 2024 के दौरान, यानी फाइनेंशियल ईयर में सिर्फ एक महीना कम, 11 महीने की इस दो हज़ार एफ वाई ट्वेंटी फोर के 11 महीने के IIP की बात करें तो ये 5.9 परसेंट की ग्रोथ इसमें देखने को मिली है।